नमस्कार संस्कृत के प्रियों विद्यारतियों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मेगनेट ब्रेंस पर मैं पंकस्तिवारी आपके लिए लेकर के आये हैं उसी कक्षा जो हम 11 मी का सास्वती पुस्तक पढ़ रहे थे और उसी का अश्टम पार्ट और हम अश्टम पार् अश्टम पार्ट में और आपको पता है कि दयावीर कौन है हमीर देव राजा रण थंबहुर की राजा अर्थार्त रम रण थंबहुर के दुर्ग पर जिसका अधिकार था वही हमीर दिव राजा और अलाउद दिन के कोप से तरासित कौन भाए से कौन हमारे सैनापती महिमा साह जी उन्हीं के इस पर क्वेश्चन बनने वाले हैं चलिए देखिए मुल्टीफल च्वेश्चन ठीक इसमें हमारा पहला प्रश्चन रहेगा आपके सामने आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन अगर हम एक बार तयार कर लेते हैं तो आपको कभी नहीं भूलते हैं और याद रखना कि इसमें सबसे ज़्यादा तो हमको ये बात है कि इस क्वेश्चन को हल करते समय हमें ये ध्यान रखना है कि इसकी चार विकल्प कौन से हैं अगर चारों विकल्परों पर हम चर्चा करती हैं तो एक क्वेश्चन के साथ हम चार क्वेश्चन को आल करते हैं याद रखिएगा चले लिखे आए पहला प्रशन है महिमा साही सेहनानी क्या लिखा हुगा है महिमा साही सेहनानी प्राण रक्षाये कुत्र अगच्छत याद अलग सब्द है एक हमारा प्राण है और प्राण आप लोग जानते हैं जिसे हम रत्यव से तुल करते हैं अगर प्राण ना रहे तो व्यक्ति मृत हो जाता है वही प्राण रक्षाएई अब यहां रक्षाएई में कौन सी बिभक्ति लगी हुई है चतुर्थी जब से पहले चला कि यहां चतुर्थी है आपको कैसे पता चला कि यहां चतुर्थी है इसके लिए हमें क्या होना चाहिए सब्द रूपों का सुबंत प्रकर्णम हमें पूरा तयार होना चाहिए सब्द रूपों का ज्यान होना चाहिए सबसे पहले तो हमें इसका मूल सब्द पता होना च जब हमें किसी प्रश्ण को हल करना है तो उसका अर्थ हमें अवस्य रूप से पता होना चाहिए अगर अर्थ हम नहीं निकाल पा रहे हैं तो हमारा पढ़ना तो ठीक है आप याद कर लेंगे तो आप याद करेंगे केवल और केवल उसको कुछ दिनों के लिए और अगर इसक किसे में बहुत अच्छी अच्छि पद्भी पर बैठ सकते यहिए निर्धारित नहीं किया है यह पर परिणाम कर्में पर अच्छा पढ़ कर के जाते हैं हो सकता है कि आप सिक्षक बड़े बहुत अच्छी पश्पत पर जाकर कर प्रोकिसर असिस्टेंट प्रोकिसर तो आप हो सकता है कहीं कि याकर के और कि लेकर के आप कहीं पर भी लेकुर की जिसको है तो इसके लिए हमें ऐस बहुत क्या करना ź hablar बहुत अच्छे सी अध्यान करना चाइए चलिए तो हम देखते हैं यहाँ पर रक्षा यही कैसे बना है थोड़ी देर के लिए हम देखेंगे कि रक्षा सब्द रहेगा क्या रहेगा रक्षा सब्द अब रक्षा सब्द अगर है तो हम इसको देखेंगे कि यह आकारांथ है कि इकारांथ है कि आकारांथ है कौन सा है तो इसमें देखिए आकारांथ इकारांथ उकारांथ कई लोग ऐसे होते हैं कि जो नहीं जानते हैं और बहुत स सब्द की अंत में जो मात्रा लगी होती है जिस स्वर की वही हमारा कहलाता है जैसे इसमें बड़ा आ है रक्षा में बड़ा आ है तो यह आकारांत बन गया और राम सब्द लिखती है जाए तो यह इसमें छोटा आ हो गया है तो यह अकारांत हो गया है जैसे हमने यहां पर अंत में जुड़ने वाले ऐसे स्वर जो हमें सब्द को निर्धारित करते हैं कि यह सब्द कौन सा है तो यहां पर रक्षा सब्द चल रहा है अब रक्षा सब्द की रूप अगर हमें नहीं आते हैं तो हमें एक बात याद रखना कि कुछ हद तक कम से कम 12-15 रूप का हमें य तो है ऑजन्त एक होता हैह सा एक अजन्त और एक हलंत आपको थोड़ा सा बताऊँगा ज्यादा इस पर चर्च savior नहीं करेंगे एक रहेगा देखी आजन्त और एक रहेगा हलंत मिपालत करें एक अजनत क्या है यह याद Los लेना अब देखें अजन्त की बात करें तो अजन्त तीन प्रकार का होता है कौन-कौन सा अजन्त पुलिंग अजन्त पुलिंग और अजन्त अजन्त इस्त्री लिंग और बात करें अजन्त नपुन सकलें अजन्त नपुन सकलें तो ये तीन प्रकार का हो गया अब बात करते हैं कि अजन्त पुलिंग कितने प्रकार का होता है तो अजन्त पुलिंग हमारा चार प्रकार का होता है कितने प्रकार का चार प्रकार का अकारंट अकारंट इकारंट उकारंट और रिकारंट रिकारंट अकारंट इकारंट उकारंट और रिकारंट हमने पूरा नहीं लिखा है थोड़ा ध्यान दीजिएगा ठीक अब यह पुलिंग के चार हो गए एक रूप इसमें हो जाएगा जैसे हमने आपको धारन दे दिया ह राम इकारांत में आजाएगा मुनी और उकारांत में आजाएगा भानू और रिकारांत में आजाएगा पित्री यह चार रूप हो गए अब यह चार रूप हमें आना बहुत आवश्यक है अगर अकारांत पढ़ना है अकारांत पुलिंग बाची पढ़ने है तो यह चार रू है वहां बड़ा हो जाए यहां चोटी है बड़ी तो चोटी बड़ी दोनों हो सकती है ऐसा कोई जरूरी नहीं है ठीक तो इसके चार चार इसके चार इसके और चार नपून सक उसे कहते है आजंत और हल हो जिसके अंत में उसे कहते हैं हम अलहलंत हलंत माने लियंजन ठीक तो यह हलंत है जो हलंत भी तीन प्रकार का होता है हलंत पुलिंग हलंत इस्ट्रेलिंग और हलंत नपुशकलिंग लेकिन उनका डिवाइडेशन चार में नहीं होता है वो सीधा तो तीन रूप उनके हो जाते हैं तो 12-3, 15 रूप हमारे होते हैं और 15 को हमें तैयार करके पूरा एक जब हम ग्रामर पढ़ाएंगे तो आपको एक सिस्टम से पूरा स्लाइड बना करके इसका देंगे लेकिन उससे पहले आपको यह थोड़ा सा आपको याद रखना है कि किस सब्द का हमें अर्थ जानने के लिए विश्यस रूप से पंद्रा रूपों को सीखना बहुत आवश्यक है अगर ये पंद्रा रूप हम नहीं सीख पा रहे हैं तो हमारे अंदर कमी हैं याद रख लेना कि कोई ब्रह्मांड का आपको सिक्षक पढ़ा नहीं पाएगा ठीक य जब हम रूपों को तयार कर लेते हैं फिर इसके बाद बात आती है क्रिया की तो क्रिया मतलब हमारी संस्कृत में जिसे कहते हैं धातू रूप जिसे हम कहते हैं तिगंत प्रकर्णम जिन में हमें धातूं को सीखना होता है धातूं में हमारे लकार होते हैं ये आप लोगों से तो हमें दस्तों लकारों का अध्यान कर लेना चाहिए ठीक तो यह उसमें लेकिन हमारी लगुसिद्धांत कौमदी में यह बताया गया है कि हमको लकारों कि एसु पंचमों लकारा छंदो मात्र गोच्रा लट लिट लोट लंग लिंग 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 एसु पंचमो लकारों छंदों मत्र गोचरा इन मैंसे किवल पांच लकारों को हमें क्या करना चाहिए देखना चाहिए तो विसेस रूप से तो पांच ही देखना है लेकिन हमें कोसिस करना कि आ जाए तो अच्छी बात है नहीं आते हैं तो कोई बात लेकिन परस्में पद की सारे सब्दु क्रिया रूप हमें आना चाहिए तो इसमें हम जहां पर चल लाए थे वहीं पर चलेंगे ज्यादा इस पर चर्चा नहीं करें पता चला कि नहीं तो पदए हम अगर गिरामर में चले गए तो यह हमारा बहुब कल्पी प्रशने रह जाएगा चलें अब यहां पर हम देखते है कि हम आपको बता रहे थी क्या यह हमारा की कौन सा रूप है रक्षा का जो रूप है यह हमारा आकारंत इस्त्री बाची है और आकारंत इस्त्री बाची है और आकारंत इस्त्री बाची हमारे रूप चलेंगे कैसे रमा के समान कैसे चलेंगे रमा के समान लता के शमान पुस रमया रमाये रमायाह रमायाह रमायाम हे रमे हे रमे ठीक इतना याद रखना ये हमारा संबोधन है ये प्रत्मा विभक्ति ये दुतिया विभक्ति ये तरतिया ये चतुर्थी ये पंचमी और ये सश्ठी और ये पंचमी सश्ठी सप्तमी ये हमारी तरतिया प्रत्मा दुतिया अच्छा प्रत्मा यहां हो जाएगी ठीक प्रत्मा हमारी यहां हो जाएगी दुतिया यहां हो जाएगी दुतिया तरति चतुर्थी चतुर्थी पंचमी सश्ठी सब्तमी यह संबोधन इतना यह बस याद रख लेना ठीक तो यहां से जह हम रूप देखेंगे तो इसी प्रकार से आप इसको बना लेंगे तो लिखा हुआ है रमारमाम रमयारमाय रमाय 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 रक्षाया रक्षाया आगया न रक्षाया और रक्षाया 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 ठीक हे रक्षी ऐसे आगया रक्षाया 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 चल गया है कि प्राण रक्षायाई में कौनसी विभक्ति लगी हुई है चतुर्थी एक बचन का रूप लगा है किसका लगा हुआ है चतुर्थी एक बचन अब हमने इतना पता कर लिया जब कि इसमें चतुर्थी का एक बचन लगा हुआ है तो अब हमें आना चाहिए क्या का कारक चतुर्थी विभक्ति का कारक है के लिए क्या है के लिए करताने क्या लिखा करताने कर्म को करण स्थ के द्वारा संप्रदान के aquell को के अपादान से अलग होना ठीक अलग होना और सश्ठी में काके की का के की और सब्सक्राइब में में पर में पर और यहां हे भो अरे अब हमें यहां देख ला कि महमा साह सेना पती प्राण रक्षा के लिए प्राण रक्षा के लिए है और ज्ट निकलेगा यहां अब यहां अगत्षत में गया था क्यों आया है यह भी हमें बहुत जरूरी है जानने यह जो अगत्षत रूप बना हुआ है किसका होता है बहुत काल का बोधक होता है और पुरा पाठ हम पढ़ चुकी है तो बीच चुका है और आज से नहीं बहुत पहली की बात है इसलिए यहां पर क्या है अगच्छत आया महिमाज शाय शेहनापती अपनी प्राण रक्षा के लिए कुत्र माने कहां अगच्छत माने गया था अब देखें गया था में यहां अगच्छत आया है तो इसमें भी पुरुष होते हैं प्रथम पुरुष मध्यम पुरुष उत्तम पुर इसमें जो बनता है अत अताम अत अताम अन बनता है ठीक प्रथम पुरुसिक बचन में अब देखें यहां बनेगा आ इसमें भूत काल में आ प्लस रहता है और गम धातू से गच्छ बनेगा अगच्छत यहां अगच्छत यहां अगच्छत ताम यहां अगच्छत ताम यहां बनेगा अगच्छ अगच्छ तम अगच्छत तो यहां जो अगच्छत बना हुगा है यह किसका है लंग लकार का है और भूद काल का पूधा के इसलिए आर्थ निकलेगा गया था चले अब यहां तक अगर समझ में आ गया है अब वो पूझ रहा है कि महिमा साइश शैनापत के लिए कहां गया था मेधनीपुरम गया था क्या मेधनीपुरम कहीं आया है कहीं पर ऐसा आया है श्वानगरम अपने नगर को गया था क्या ठीक योगनीपुरम योगनीपुरम जो उसके सैनापति उसके स्वामी यवन राजा जिसमें राज करते थी क्या वहां गया था र तो तो हम बताने की जरूरत नहीं है आप सौयम बता देंगे कि कहां किसके पास गया था छैना पति प्राण रच्छा के लिए हमीर देव के पास गया था किसके पास गया हम दुछे ज्रेश इब कौन सा प्रश्ण भारा सुदा हमीर दोई आभ क्यों आया है ठीक है ना पहला प्रश्ण समझ में आया इतनी चर्चा पहले प्रश्ण पर हमने इसलिए की है कि आपको प्रश्ण का जब अर्थ निकाला है तो इसी प्रकार से निकाला है हमें अगर अर्थ नहीं बनेगा आप केवल इसको देखेंगे कि चार विकल्प देखेंगे तो चार लिए हमेशा के लिए तयार रहे अब यहां देखेंगे एक बात और याद रखना कि इससे जो हमारा प्रश्ण बना है तो मेदनी पुर्तों हमारे इसमें कहीं विकल्प में अब पूरे पाठ में नहीं आया तो इससे हमारा कोई संबन नहीं स्वा नंगरम अपने नंगर के ल तयार होता है अपने अपने उसके योगनी पूर जाने के लिए तयार होता है तो यहां स्वा नगर इसका क्या बन जाएगा परियावाची सब्द बन जाएगा तो यह थोड़ा सा याद रखना तो यह हमारे लिए प्रश्ण एक क्या हो जाएगा एक प्रश्ण जैसा बन ज के तटपर है तो हमें इससे कितने प्रश्ण मिल गए है महिमा साहे सेनापती प्रांद रक्षा के लिए हम मेर्दियों के पास गया और ये पता चल होगई हैं ठीक और स्वा नगरा हमें सब्देस्वा नगर के लिए कौन से निजनगरा तो सब्सक्राइब के साथ में चार पॉड़े हम आप सेन बोलते हैं कि विकलप को केवल अंसर को में ढो भी हमें चारों विकलप जो अगर इस से संबंदित नहीं है तो उसको अपन छोड़ देंगे ठेक है ना उसके लिए हमें कोई दिक्कत नहीं चलिए आगे चलते हैं आगे बहुत जरा ध्यान से देखिएगा दूसरा प्रशन हमारा रहेगा कि योगनी पुरम नाम नगरम कुत्रस्ति देखिए आगे वही प्रशन आ गया बिल्कुल अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो वह प्रशन आपसे बिल्कुल अच्छे से बन जाएगा योगनी पुरम नाम नगरे कुत्रस्ति नाम योगनी पुरम का नगर कहा है चलिए बताए जल्दी से बताए योगनी गंगा तीरे क्या गंगा देखिए अब यहां से देखना गंगा तीरे कालिंदी तीरे सरस्वती तीरे भागी रथी तीरे पहली बात तो बहुत अच्छी बात यह है कि हमें संगम यहीं मिल गया है क्या मिल गया है संगम जानते ना प्रियाग राज इलहवाद जो प्रियाग राज हमारा है जिसका नाम पर ये ये बात याद रख लेना कि जो हमारी गंगा है गंगा गंगा कहां पर हमें दर्शन मिलते हैं गंगा जी के प्रयाग राज में यमुना जी के दर्शन कहां मिलते हैं प्रयाग राज में और सरसुती जी के कहां मिलते हैं प्रयाग राज में गंगा जमुना सरसुती मिल भागी रती के परियावाची त्रिपधगा लोक बासनी तीनों लोकों में जो बास करती है त्रिपधगा तीन पथों से गमन करने वाली है तीन पथों में तीन रास्ताओं में आकास मार्ग से आई प्रद्वी लोक पर चली और क्या है पाताल लोक को चली गए यही तो तीन प प्रश्ण यहां से देखिए जरूरी नहीं है कि हमारे केवल पाठ से ही संबन्धित पाठ हूँ प्रश्ण आये आपकी परिछ्छा में अब ये अगर उसने पूछा है कालिंदी का पर्याबाची बताओ तो कालिंदी क्या कालिंदी पाठ में आया है लेकिन उसने कालिंदी किसका है यमुना का तो परियावाची रूप में भी वह आपसे पूछ सकता है तो समझ में आया कि गंगा तीरे गंगा जी के किनारे किनारे पर और कालिंदी तिनारे कालिंदी की किनारे पर सरस्वती किनारे अर्थिन का बता रहा हूं भागी रथी अब यहां तीरे सब्द आया है तो पर क्यों लग रहा है सब्तमी का एक वचन लगा है ये भी हाथ रखना है ठीक सब्में तीरे में सब्तमी एक वचन कालंदी तीरे इसमें सब्तमी का एक वचन जितने भी है संगम मिल गया और संगम मिल गया बड़े भाग से संगम मिलता है इलावात से मिले चाहिए हम लेकर तीनों को संगम मिल गया है चली है अब देखेंगे इनका अंसर दिखते हैं कालिंदी तीर योगनी-पुर्म कहा है यमुना के किनारे और जिस पर यवन तेरी तीर यहाँ पर क्या है यहाँ राज करता था और किसी दिन क्या है किसी कारण से प्रियोजन की कर वह कुरोधित हो जाता है सैनापति पर चैने आगे देखेंगे बहुत अच्छा प्रश्ण था अब यहाँ देख लेना है योगनी पुरम में दुतिया व्यक्ति योगनी पुरम नाम का नगर नगर कुत्र माने कहां यहां कहां अस्ति माने है इतना बस याद रखना इनके अर्थ याद जरूर रखना ठीक चले और यह अगर यहां पर यह कुत्र लगा हुआ है कभी-कभी ऐसा होता है कि इसमें आजाएगा यहां पर योगनी पुरम नाम नगरम कस्मिन अस्ति ठीक है न और सीधा सीधा लेखे कुत्रास्ति तो ऐसे भी चल जाएगा ठीक तो कुत्र का प्रयोग ज्यादा होता है स्थान बाची में तो याद रखना चले आगे देखेंगे अगला प्रशन सामर्ष क्या अमर्षाम धन रर्ष शाधन मर्शह शार्म धन शह शाधन अमर्शह अब यहां पर देख लीजी हमें सबसे पहले यह देखना है कि यह पूरपद बना हुआ है कभी कभी पूरपद बना होता है हमें तोड़ने में क्या है शमस्या जाती है हम उसको तोड़ नहीं पाते हैं क कि इसको तोड़ेंगे कैसे इसको हम अलग से कैसे करेंगे तो आपको मैं बता दू पहले तो हमें ये देखना है कि कहां पर मिलकर की कौन सा विकार हुआ है सारी संधियों का हमें नियम बस आना चाहिए नियम अगर हमें संधियों का आता है तो हम बहुत अच्छे से उसको कर बाते हैं चलिए देखते हैं इसका हमारा संदी विच्छिद ये होगा ये साधारन हमने आपको अर्थ पता दिया है जरा देख लीजिए ये है ये इसका अर्थ वो हो गया है इसका अंसर हो गया लेकिन ये क्यों अंसर ऐसा हुगा है ये हमें देखना जरूरी है इसमें हम सब अमर्ष होगा क्या होगा शाधन अमर्ष हमने इसको तोड़ दिया अब दीर्ग संधी का सूत्र हम इसमें लगा रहे हैं तो दीर्ग संधी का सूत्र हमें पता होना चाहिए कि कौन सा सूत्र है अकहा शवर्णे अकहा शवर्णे दीरगा अकहा शवर्णे दीरगा क्या कहता है औक से सवरणी आच परें हों तो दिरगिशनी हो जाती है अकसेशवरणी आच क्या होंगी तो यह संच्षिप्तियस्टेश बना हुएं प्रत्याहार होते हैं यह 42 Прत्याहार होते हैं कितने होते हैं 42 प्रत्याहार होते हैं और अस्टाध्याई के आधार पर इसको और सिध्धान्त कौमदी के आधार पर इसमें हमारे 44 प्रत्याहार भी माने जाते हैं ठीक रम प्रत्याहार और रल प्रत्याहार को हम लोग क्या मान लेते हैं यह नई प्रत्याहार और रम प्रत् यह हमारी प्रत्याहार हैं उन प्रत्याहारों के आधार पर ही यहां यह अक प्रत्याहार आया है अक प्रत्याहार में जो हमारी वर्ण होंगी वह होंगी आ ई, उ और रिशी यह हमारी चार वरना आते हैं अक पृत्याहर में अब अक पृत्याहर की बाद उन्होंने कहा है कि सबरणी अच्परे हो उ और रिशी आमनी सामने बड़े अक्षर भी हो तो भी चलेगा इसमें बड़ा अ भी आजायेगा तो भी हमारा इसमें मानने किया जाएगा बड़ी ई और इसमें बड़ी ई इसमें बड़ा उ और इसमें बड़ा उ और इसमें बड़ी रिसी इसमें बड़ी रिसी और इसमें भी वड़ी रिसी अगर ये भी आ जाते हैं हलाकि ऐसा कुछ हमारे इसने नहीं कहा है किसने प्रत् ही बनेगा यह सामने होगी तो बड़ी यही बनेगी क्या बनेगी बड़ी यही बनेगी यह और छोटा उ बड़ा उ मिलकर के कुछ भी हो बड़ा उ ही बनेगा रिसी अगर आमने शामने हैं तो बड़ी रिसी ही बनेगी यह हमाई विसे सुरूप से याद रख लेना है ठीक है आमने सामने का मतलब जैसे इसमें आ है इसमें आ है पहले पद की अंत में देखना और अंतिम पद की पहले में देखना है याद रखना तो पहला पद हमारा क्या है सा में जो छोटा आ लगा हुआ है ये और ये अमर्श का आ अब दोनों आमने शामने हो गए है देखो यहां य वैसे यह आमने सामने वैसे ही यह आमने शामने हो ठीक तो आमने सामने जब कोई भी वर्ण समान हो छोटा हो बड़ा हो बड़ा हो छोटा हो कोई मतलब नहीं लेकिन एक ही वर्ण होना चाहिए यह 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 हो तो यहां आ मिल गया अब देखो दोना मिलकर की क्या बना तो हमने इस मेंसे सा मैंसे क्या निकाला था चोटा निकाला था तो साün हमारा क्या हो जाएगा हलन्त पड़ जो हमने यह बनाया हुआ है यह हम इसको बीच में लगा देंगे अब अमर्ष का भी निकल चुका है तो हमारे पास केवल बचेगा क्या मर्शह क्या बचेगा मर्शह को जयों कत्यों हम यहां लिख देंगे अब इसमें याद रखना कि आ हमारा जब इसी में सा में देखिए ये बना हुगा है इसमें विशर्ग नहीं लगा तो इसमें भी विशर्ग लगा लिजी अमर्शा शामर्शा बन गया है कि पद की नहीं बना तो इससे ये इसपश्ट हो गया है कि सामर्शा में कौन सी संदी है दिर्ग शंदी है और दिर्ग शंदी की आधार पर अक दिर्गिशंदी अब यहां पर लिखा हुआ है बड़ा उ तो बड़े उ के लिए भी हम यहां पर आपको एक सब्द दे रहे हैं कौन सा वधूत्षा वधूत्षा इसमें भी वधू धन उच्छा वधूत्षा नदी धन ईसह नदी शह तो यह हमारा वधूत्षा बन गया तो यह दिर्गिशंदी अब रिशी की बात करें तो यहां पर पित्रिणम् सब्द आएगा कौन सा फित्रिणीー पित्र धन रिणम पित्रिण मा बन जाएगा फितृ धटद रिण region और पीत्रिणा यह हमारा देरग यह हमारा दिर्ग और सामर्णां तो यहां पर हमने देखा क दीर की संधी सामर्शा में उसने पूचा कि आज से संधी विच्षेदा अस्ती इसका संधी विच्षेद है तो इसके संधी धन एव गतस धन एव अत्रों संधी युक्त पदम अस्ती देखें गतस धन एव अत्रमाने यहां संधी युक्त मतलब दोनों को मिला देने पर बनने वाला जो पद होगा वह पद कौन सा है उस पद की बात कर रहे हैं कि गतस और एव सब्दिशे जो दोनों को मिला देने पर उपद बनना है वो कौन सा तो गतस्यव ये वाला बनेगा गतस्याव ये बनेगा और गतस्यव ये वाला बनेगा अब हमें ये देखना है कि हमारा किवल ये वाला बनेगा कि नहीं ये इसमें सीधी मात्रा इसकी लग जाएगी कि यहां कोई शंधी होगी तो यह हमें सबसे प तर देख लिजी का यह गते शित्यों सीधर सीधर जुड़ गया ठीक लेकिन यहां साधरत और तौर चे देखें तो इसमे एंक माटरा जरुब लग जाएंगी लेकिन इसमें व्रद्धीसंदी होगी यह इसमें अंसर नहीं है इसका इसका अंसर होगा हमारा ये वाल याद रखी तो ये इसका सदी रहेगी ब्रद्धि संदी डाटी संदी जैसे ही होगी तो गतस्य क्या वना गतस्य लिखा है ना गतष्यो धन यह लिखा हुआ हुआ है वरद्धी संधी का सूत्र क्या है वो भी देख लें है व्रद्धी रादयच व्रद्धी रादयच कौ Mount Raadis Kelly सूतर क्या कहता है कि पहले पद में छोटा और बड़ा दो उसके बाद ए या आई तो क्या बनता है आई बनता है छोटा और बड़ा आ के बाद अगर ओ या आउ आए तो क्या बनता है हमारा आउ बनता है चोटा और बड़ा आ के बाद अगर रिसी चोटी रिसी या बड़ी रिसी आए तो आर बनता है यह नियम है अब इस नियम के तहट हम उसको देख लेते हैं अगर यह हमारा नियम इसमें बैठ जाता है सिस्टम से लग जाता है तो हमारा इसमें व्रद्धी संदी होगी नहीं तो फिर क्या गुनसंदी मानेंगी ठीक लेकिन अगर नियम लगता है तो फिर कोई चांस नहीं है व्रद्धी संदी ही होगी ठीक अगर नियम देख लेते हैं उसने कहा कि पहले पद में छोटा या बड़ा आ होना चाहिए तो हमने पहला पद देखा और पहले पद के अंत म है इसमें छोटा आ हमको मिल गया अब उसके बाद कहता है कि छोटा आ या बड़ा आ के बाद ए या आई मिलना चाहिए तो हमने देखा तो इसमें क्या मिल गया है हमें ए मिल गया है यह यहां तक तो नियम हो गया हमारा यह नियम तो इसने पूरा कर दिया अब यह नियम पड़ रहे थे तो जब आध्र की किसी बेंजन से निकाल लिया जाता है तो वैंजब हो जाता है आधा तो हमने देखिए गतस मेसे गतस की या मैसे eyes की निकाल लिया है तो ये आधा हो गया हलनत लग गया अब यहां पर हमने आई जो दोनों वर्नों को मिला करके आई को बनाया था वो हमने मद्द में लिख दिया एव निकल गया था तो यहां हमारा केवल वा बचेगा क्या बचेगा वा बचेगा इतनी बात अगर शमझ में आपको आ गई है अच्छी से तो एक आई की मात्रा हम इस पर लगाएंगे किस पर लगाएंगे इस पर इस यह गतस अब इसकी स्वर इस पर लगेगा तो यह आधा था तो यह पूरा हो जाएगा यह हमने इस पर दो मात्रा लगा दी आई की मात्रा कितनी हैं दो अब आई की मात्रा याद रखना ए और आई जब हम किसी पर के और कई ऐसे लिखते हैं न तो यह हमारी एकी मात्रा एक होती है और आई की मात्रा जो होती है इतना तो आप लोगों को पता है ज़ा हम खडियां बगहरा सीखते हैं हम ने बचीपन में सीख्योंगी खड़ erfolg छोटा का भड़ा का छोटी की बड़ी की छोटा कू बढ़ा कू के कई को कवकं कहा ऐसे पड़े हैं तो वही ये खड़ियां है यह हमें मात्रा बताती है कि मात्रा है कैसी लगाना है ठीक अब यहां पर इसके मात्रा दिर ओए ऊवा को लाए हम इसमें हमने समलित कर दिया तो वरने सम्मिलन कृति करने के बाद सब्द बना बना हमारा कौन सा गतस सेव कौन सा बना गतस सेव अब इसमें हम संधी की बात करें तो इसमें कौन कह देगा कि गुण है इसमें कोई कहेगा क्या कि गुण संधी है गुण नहीं होगी इसमें कौन सी संधी व्रद्धी संधी का सूत्र हमारा क्या होगा व्रद्धी रादईच कौन सा होगा व्रद्धी रादईच अब यहां पर गतस्याव यहां गतस्याव बना हुआ है और गतस्याव बना है तो क्या होगा कोई संधी होगी क्या गतस्याव बना है तो कोई संधी अगर हम इसको सीध सीधा लगाएंगे इसमें एक ही मात्रा लगा दे तो यह हम लगा कि आएंगे और हमारा क्या है प्रश्ण परिक्ष्छा में होगा गलत यह मुद्रन दोस इसमें हो गया है जो इसमें हमारा थोड़ा सा टेक्निकल रूप से इसमें गलत हमारा अंसर लग गया है तो उसको ध्य नंबर का याद रखना चलिए अब हम दिखेंगे प्रस्ट नंबर हमारा कौन सा पांच मां प्रस्ट नंबर पांच मां कह रहा है हन धातु और इनेच प्रत्य और सत्री प्रत्य की योग में पुलिंग प्रत्मा एक बचन में अत्रमाने यहां निस्पन माने निर्माड सारूप बनेगा ठीक है ना तो घात यहां पहली बात तो देखिए आपको अगर प्रत्य सीखनबो प्रत्य सी बनने वाली सब्दों को अगर हमें विस्यस रूप से तयार करना है तो इसमें एक बात याद रख लेना कि जो बीच में प्रत्य कभी-कभी आते हैं बहुत कम प्रत्य ऐसा नहीं है जिसमें एक कुछ सिस न बचता हो बहुत सारी प्रत्य सब प्रत्यों में हमारा क्या है कुछ न कुछ सिस बचता है तो वही इसमें देखना है सत्री प्रत्य में इस रिकार की इत्षंग्या हो जाएगी सकार की इत्षंग्या हो जाएगी और हमारे पा तो आधिरें टुडवा सूत्रिशे हमारा रिकार की क्या हो जाएगी वह रिकार की चंग्या हो जाएगी और तसलुपा से लोग और हमारा अत बच जाएगा अत का अन हो जाता है क्या हो जाता है अत का अन अब यह देख लो अगर हमें यह पता है कि सत्री प्रत्य में अत बच करना आना चाहिए रूप ठीक है ना सिद्ध करनी का मतलब यह होता है कि हन धातू से कहीं पर भी यहां हा नहीं दिख रहा है किवल हातम में दिख रहा है अब यह हन से घा कैसी बन गया है हन से घा कैसी बन गया है यह हमें पता होना चाहिए हन मने होता है मारना और घातयन माने भी होता है मारना तो यहां परिवर्तन हाका घा में हो गया है किस में हो गया है घा में हो गया है घड़ी में ठीक तो यह भी हमें याद होना चाहिए कि कहां परिवर्तन होता है जैसे तत्धन हित तधित बनता है धा हो जाता है परिवर्तन हाका तो यहां हो गया है तो यह घात बनता है ठीक लेकिन घातियन बना है अनके आधार पर ठीक तो समझ में आया तो इतनी इस सारी चीजें अगर हम इस प्रकार से थोड़ा सा देखते जाएंगे तो प्रत्य की आधार पर हमें प्रशन सही मिल जाएगा ठीक है ना चलिए हमारा कौन सा प्रशन अंसर सही होगा घ में कर यहां और नपूसकर कर यह लेकिन परत्यतीव में एक ही होता है तो यह भी हमें थोड़ा रखना है पर अग्ला प्राविश्य में करड़ि पर अत्र निश्पन्र रूप मस्ति ठीक पर उपसर्ग लगा म। उंस म्रिस धातू और लेप प्रत्य की योग से निस्पन मने निर्माण होने वाला रूप मस्ति मने रूप है कौन सा रूप ऐसा है जिसमें परा उपसर्ग लगा है म्रिस धातू है और लेप प्रत्य है चलिए अब हम देखते हैं परा उपसर्ग इसमें है परा इसमें है परा इस बचता है चली हम आपको बताते हैं लिया प्रत्ते में लकार की इस चंग्या और पकार की इस चंग्या होकर कि किवल यह सेज बचता है यह और यह जब सेज बचता है हमारे पास तो पहले तो हमें यह देखना है कि इसमें कौन कौन से में यह है तो यह यह है और यह है मतलब द कम हो गई ठीक अब फिप्ट अभी हमारे दो चार मैसी कितनी चले गए दो चले गए अब 50-50 बचना तो अब कौन होगा यह वाला होगा कि यह वाला होगा तो यह भी हमें याद रखना है चलिए अब हम यह देखते हैं कि इसमें हमारा जो प्रत्ता यह हमारा सेज बचा हुआ है ठीक चलें यह हमारा सेज बचा है और मरिस धातू में यहां हलंत लगा हुआ है देखें यह हलंत लगा है कि नहीं यह लगा है हलंत हलंत का मतलब सा हमारे धातू में क्या है कोई स्वरांत धातू नहीं है यह बेंजनांत धातू है ठीक अब हमने देखा कि परा उपसर्ग है म्रिस धातु है और यह प्रत्ते जुड़ने पर इसमें आधा सा आ रहा है इसमें पूरा सा आ रहा है और पूरा सा यहां अगर कोई पीछी स्वर होता तो इसको पूरा कर देता लेकिन इसमें कोई पूरा स्वर नहीं है तो यह क्या है हमारा आधा ही रहेगा तो इसका देख ले यह अंसर हमारा अंसर तो यह हो गया अंसर तो हमारा यह हो गया यह तीन हमारे गलत हो गया यह हमको मिल गया ठीक लेकन सबसे बड़ी बात यह है कि अब हम इसको जब सिधा जुड़ गया है क्या बन गया है किसी चीज को करने से पहले हमें क्या करना है उस पर मंथन करना चिंतन करना वही तो परामर्ष विचार है ठीक है ना कभी-कभी हम ऐसा करते हैं दूसरी से परामर्ष ले कभी-कभी अपने आप से परामर्ष करते हैं विचार करते हैं चिंतन करते हैं बैठ करके कि ऐसा उचित रहेगा कि नहीं रहेगा तो वही हम उपद पद योगे कहा विभक्ति अब देखे साकम जो सब्द है इस पद उपद में यह उपद योग में योगे में सब्द में लगी यह उपद योग में कहा माने कौन विभक्ति माने विभक्ति है साकम के योग में साकम के योग में कौन सी विभक्ति है यह पूछ रहा है व है लेकिन एक सूत्र हमारी व्याकरण में आया है सहसाकम सममसारधम तृतिया सहसाकम सममसारधम तृतिया अब इसका मतलब क्या होता है साथ के योग में साथ के योग में किसी के साथ चलने की योग में किसी किसी के साथ रोने की योग में किसी के साथ खाने की योग में साथ का मतलब ही साथ साथ में ठीक सा लगा हुआ है तो भी सा का मतलब साथ होता है सा परिवार का मतलब होता है साथ में रहने वाले ठीक है न तो याद रखना तो उसी प्रकार से अब यहां देखना कि तृति चतुर्थी में तो होगा नहीं प्रत्मा में होगा नहीं पंचमी में होगा नहीं तृतिय विवक्ति इसमें दी हुई है अब सह साकम समम सारधम तृतिया तो एक सूत्र है हमारा सह शाकम सहसाकम समम शारधम तृतिया सहसाकम समम सारधम तृतिया यह हमारा सूत्र है और सह की योग में हमेशा तृतिया विवक्ति लगती है ठीक है न? तो याद रखेंगे यहाँ जैसे हमने कह दिया है कि रामम सीता जैसे बने सीतया समम रामह बनम गच्छती सीता के साथ राम बन जाते हैं कुछ भी कह सकते हैं किसी के साथ बन जाते हैं जरूरी नहीं है बन नहीं जाते हैं तो हमने कह दिया है पे पुत्रेन सह पिता पुत्रेन शह पिता भुपाल नगरम साह्थ के योग में क्या वनेगा हमारा तुर्टिया त्रितिया विभक्ति का योग वहां बनता है तो साकम उपफद की योग में यहें चलि तो देख लेते हैं यह यह देख स्वारस फिर्टिया विभक्ति şunu किए हमारी तरप से आकम सममसारदम तृतिय समझ में आगया है कभी भी साथ की योग में कोई भी हमारा आ जाए साथ का योग हो तो समझे लेना कि внимat हो दान का यो आ जये दादाने चतुर्थि आपको यहीं बतादू दादाने चतुर्थि हमेशा दान की योग में अगर बातiet है तो वहां चतुर्थी विभक्ति हो जाती है देने के अर्थ में कोई भी हो देने की बात की जाए वहां चतुर्थी विभक्ति होती है दादाने चतुर्थी ठीक आप जैसे प्रत्मा की बात करें तो बोले प्रत्मा सर जी प्रत्मा कहा होती है सर तो प्रत्मा के लिए वताएं एक सूत्र आता है प्राती पदिकार्थ लिंग परिमार बचन मात्रे प्रत्मा हमेशा लिंग में लिंग बाची का मतलब पुलिंग इस्त्री लिंग नपुशक ले कोई भी सब्दों लिंग बाची हो ठीक तो लिंग परिमार परिमार का मतलब होता है मात्रा तॉलना माप होते हैं ठीक लिंग परिमार वचन मात्रे मात्रा का मतलब एक दो तीन चार पाँच ये मात्रा है ठीक है ना एक मात्रा दो मात्रा तीन मात्रा ये ठीक और किलो के भाव में भी कह सकते हैं ये भी हमारी मात्रा ही एकाई है देखना बोले कितनी मात्रे मात्रा में आपको चीनी ही है तो जैसे देखें उसने कहा प्राथि पधिकार्थ लिंग परिमान बचन मात्रे प्रत्मा अब प्राति पधिकारत का मतलब होता है जिस अर्थ बाची सब्सक्राने 4 लगती है दादाने केवल इतना यह इसलिए बता रहे हैं यह ज्यादा तरप्रयोग में आते हैं जैसे राजा ब्राम्हण को गाएं देता तो कौन ब्राम्हण को गाएं दे रहा है किसके किसको दे रहा है गाएं ब्राम्हण को और जब किसके लिए गाएं दे रहा है राजा ब्राम्हण के लिए गाएं देता है तो हमेंसा ब्राम्हणाय चतुर्थी ब्राम्हण में चतुर्थी जिसको दान दिया जा रहा उसी में चतुर्थी लग जाएगी जैसे हमने कहा कि सुरेश राम को फल देता है तो सुरेस रामाए फलम्दा दातnya राम को फल देता है न तो इस प्रकार से जिसके लिए जो काम दिया जा रहा है उसी में चतुर्थील पंचमी पंचमी तो देखो याद रकना कि भीतरार्था नाम भै है तो भीत्रार्था नाम अपादाने पंच्वी पंच्वी भक्ति वहां लगती है जहां डर हो जहां डर आप गुरू से डर रहे हैं आप सिंग से डर रहे हैं आप बिच्छू से डर रहे हैं आप सर्प्ष से डर रहे हैं जैसे वो सर्पात विभेती ठीक है ना गुरू सिस्षी से जसे गुरू से डरता दरता है कि से डरता है गुरू से तो यहां याद रखना धाढ शिष्या गुर्व स्मझ रहे हैं तो इस परकार से भी त्रारथा नाम भैहेतू भी धातू की योग में और डिस किरत्थ में रक्छ Bowl रख्षा की अरत हमेशा पंचीवी भक्ति और त्रतिया हमने बताया सहसाकम समंसारदम त्रतिया इसलिए देखो चारों पर चर्चा हो गई है तो चार प्रश्ण हमको मिल गए है चारों प्रश्णों पर हमें यह पता चल गया है कि कहीं न कहीं यह हमारे प्रियोग में आई जाती है तो चारों प्रश्न हमारा होगा अगला प्रश्न है आगत्य इती पदश्य बिलोम पदम किम आगत्य इती पदश्य बिलोम पदम किम आगत्य में जो हमारा सब्द है आगत्य का मतलब क्या है इती पदश्य बिलोम पदम किम आगत्य का बिलोम परियावाची याद रखना आगत्य का गत्व मने जाकर की ठीक और आगम मने आना होता इस्थित्व मने तो ठेलना होता आगच्छ मने भी आना होता है तो इसका विलॉम देख लीजिए कौन सा होगा हमारा यह गत्व जाकर की ठीक यह तो बिलॉम मिल गया अब साधारन विलॉम अगर हमने देख लिया है तो अब हम इसमें देख लेना है कि इसमें कौन सा प्रत्य है कौन सा उपसर्ग है कौन सी धातु इतने इतना यह नॉर्मल हमें देख लेना चाहिए क्योंकि अगर हमें इतना पता नहीं है तो हम केवाल आगत्य का मतलब समझना अब यह आग अच्छे भी तो दिया है आग से पूछ लिय और परत्य लागा यह निकालता है। इसलिए इसके विलोग यह हुगा है चलें यह दिखें अहां हमारा उफ्सर्ग होगा गम धातू और प्रत्य बनेगा कौँसा प्रत्य होगा लिप प्रत्य होगा तो ये इसका हमारी क्या है प्रकर्ति और प्रत्य निकलाया है अब प्रकर्ति में आउपसर्ग आ जाता है कभी कभी इसमें आंग उपसर्ग भी मिल जाता है तो इसमें ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है इसमें अंगाकार की क्या हो गई है इत् लकार की पकार की शंग्या और तस सिलोपा सिलोप और हमारा यासिस रहेगा इतना याद रख लेना ठीक अब इसको हम जब जोड़ेंगे वरन शम्मिलन कृतिक कर देंगे तो हमारा बनेगा आगत्य क्या बन गया आगत्य अब गत्वा में भी हमारी गम धातू रहेगी और कित कित्वा प्रत्य रहेगा क्या रहेगा कित्वा प्रत्य रहेगा इतना याद रखना गम धातू से गत बनाया गत बन गया और ठीक गम से और यहां त्वा प्रत्य हमारा रहेगा तो सीधा ताकार की संग्या और गम मकार और सीधा बनेगा गत्वा ठीक पाधातू से पित्वा होगाई तो सीदह सीदह हमारा गत्वा बन जाएगा गां से गम हो यहां आदेसात्मक में हमारा लोटलकर में समझ में आया यहां समझ में आ गया है ही चलें हमारा अगला प्रश्न होगा वो देख लें अगला प्रश्न हमारा आठमे नंबर के बाद होगा यह नौमा प्राहिता है इती पदश्य परियाय पदम कि परियाय का मतलब आप जानते हैं एक समान अर्थ को देने वाला इसे हम समान आर्थी के रूप में भी जान सकते हैं ठीक लेकिन समान समान रूप से अर्थ देने वाला ही परियावाची और परियावाची का मतलब भी होता है एक समान रूप से अर्थ देने वाला सब्द चले प्राहिता प्राहिता का मतलब क्या होता है प्रेशित करना भेजना या क्या किरना यह थी पदश्य परियाव पदम किम ठीक है न तो एक समान आर्थ देख लें देखिए पहले आगत का मतलब आया हुगा प्रहिता का मतलब भेजा हुगा गच्छता का मतलब गया हुगा और अगच्छता का मतलब आया हुगा ठीक तो किसी के द्वारा पूरे पार्ट में प्रहिता सब्द आया है किसी के द्वारा कुछ प्रहित किया गया था तो आप देख लीजिए तो समझ में आ जाए सायद इसका दूसरा अंसर है प्रेसिता अगर आपने पूरा पार्ट पढ़ा होगा देखा होगा तो आपको जर क्या कर देंगे चूर्णा वुसेसं भूल में मिला देंगे और रीज्टा चैथा यवन ने अपने दूद याद रखना प्रेसीता से तो समझ में आ गया हुआ है ठीक है ना याद रख लेना चले अगला प्रस्ण हमारा होगा प्रत्रम किसके लिए प्रयोग हुगा है यह दानना कल अत्रम इति पदश्य इसका परियावाची की सब्द क्या है और इस परियाय पद का नाम क्या है इस पद को किसके लिए प्रयोग किया अर्थ जान लीजिए जना देखें वहार्याम इसका अर्थ जागने की तो इसका अर्थ है पत्नी वस्बंसम मतलब इसका अर्थ है कुल कुलम इसका मतलब भी है कुल और सुद्रम मन होता है अच्छा थेक या अच्छा या अच्छी तो आप अगर आपने पाट को पढ़ा होगा तो आपको पता चलेगा कि किस के लिए ये प्रेयोक किया गया है आपको अगर पता हो कि सेना पती महिमत साह मैं राजा से कहा था कि आप मुझे क्या है यवनों के हवाले कर दीजिए मुझे जैसे गदेशी के लिए मैं एक यवन सैनापती मुझ्लिम सैनापती और विदीश से आकर के आप मेरे Lillie क्या कर रहे है सुपुत्र कलत्रम सुपुत्र कलत्रम ऐसा सब्द आया है सुपुद्रकल अपने पुत्र और क्या अपने पत्नी अपने मेरे लिए दिया है मेरे लिए आपने अपनी क्या है पतनी को अपने सुपुत्र को और अपने राजी को क्या कर दिया है नश्ट कर दिया है तो इसलिए यहां किस के लिए यह कलत्रम पद आया है पूरे पाठ में बता दीजी यहां कुल के लिए आया क्या नहीं आया अच्छा अच्छी के लिए कि नहीं पत्नी के लिए किस के लिए आया है पत्नी के लिए समझ में आया जब पत्नी के लिए सब्द आया हुआ है तो यहां पर देख लीजिए इसका अंसर क्या है यह भार्या मार्या मतलब पत्नी को पत्नी के लिए ठीक है न अब भार्या सब्द की रूप याद रखना कि के समान चलेंगे किसके समान रमा के समान रमा रमा रमया रमा यही भार्या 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 यही तो दुतिय घखती किसको किसको भार्या को भार्या को किसके लिए कहा गया है कलत्रम भार्या को भार्या को भार्या को कहते हैं कलत्रम मतलब पतनी को कहते हैं कलत्रम प्रश्ण देखते हैं चलिए कोई नहीं इतने ही प्रश्ण इसमें हमने रखे और बहुत अच्छे प्रश्ण थे पाट से संबंधित एक एक प्रश्णों पर बहुत अच्छी चर्चा भी हुई अगर आप लोगों ने पाट का अध्यान किया होगा तो सारे प्रश्ण आपस उसको क्या कर सकते हैं उस पर बहुत सारे प्रश्ण और अपने तरीके से हम तायार कर सकते हैं चलिए कोई नहीं आप तो बने रहिएगा मेगनेट ब्रेंस के साथ क्योंकि मैगनेट ब्रेंस आपके लिए देता है बिल्कुल निस्सुल के सिख्छा आप किसी भी माध्यम से संबंदित हो चाहे cvsc हिंदी मीडियम हो चाहे cvsc इंग्लिस मीडियम आप कहीं से भी संबंदित हो आप तो बिल्कुल लगे रहिएगा मेगनेट ब्रेंस के साथ धन्वाद